अस्सलाम वालेकुम students, hopefully all of you will be fine. जैसा कि आप जानते हैं कि आपको ऑनलाइन लेक्चर मिल रहे हैं, तो ये हमारा सेकंड वीक है ऑनलाइन लेक्चर का। आज डे है हमारा वेनसडे और डेट है हमारे पास फिफ्टीन। एक्सरसाइज हमारे पास चल रही है फोर ए सेम, उसके क्वेश्चन उसमें हमारे पास टॉपिक हैं डेसिमल्स एंड फ्रैक्शंस। सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि हमारे पास डेसिमल्स और फ्रैक्शंस क्या हैं। जैसा कि बेटा मैं आपको पहले भी लेक्चर्स में, बाकी सारे लेक्चर्स में बता चुकी हूँ कि हमारे पास डेसिमल्स, फ्रैक्शंस और place value of circle digits and place value tables में वैल्यूज़ को रिप्लेस करना कैसे करते हैं, ये मैंने आपको बताया है। डेसिमल्स, जब हम नंबर्स को पॉइंट फॉर्म में लिखते हैं तो वो हमारा डेसिमल में कन्वर्ट हो जाता है। सेम जब नंबर्स को हम डिवाइड के फॉर्म में लिखते हैं तो वो हमारा फ्रैक्शन फॉर्म होता है। अगर हमारे पास कोई वैल्यूज़ हों और इनमें से किसी एक डिजिट को सर्कल किया गया हो तो उनको प्लेस वैल्यू में कैसे रिप्लेस करते हैं, ये भी मैंने आपको बताया। प्लेस वैल्यू टेबल्स में वैल्यू को कैसे रिप्लेस करते हैं ये भी मैं आपको पिछले लेक्चर में बता चुकी हूँ, लेकिन इस लेक्चर में हम एक दफ़ा फिर उन क्वेश्चन को रिवाइज़ करेंगे कि हमने क्या सीखा था। जैसे कि यहाँ पे आपको प्लेस वैल्यू टेबल दिखाया गया है, इसमें आपको बताया गया है कि कैसे प्लेस वैल्यू वैल्यूज़ को रिप्लेस करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास है five six seven point nine. Nine के जो हमारे पास राइट पे वैल्यूज़ होती हैं उनको हम करते हैं टेंस टेंथ से स्टार्ट, और जो हमारे पास लेफ़्ट पे होती हैं वो हमारा यूनिट यानी कि ones and tens and hundred उससे स्टार्ट होती हैं। तो यहाँ पे फाइव की प्लेस वैल्यू है हंड्रेड एंड सिक्स की प्लेस वैल्यू है टेंस, सेवन की प्लेस वैल्यू है यूनिट यानी कि वंस, एंड एट की प्लेस वैल्यू है हमारे पास एट नहीं यानी कि नाइन, नाइन की प्लेस वैल्यू हमारे पास टेंथ्स। इसके बाद हम अपने प्रीवियस क्वेश्चन देखेंगे कि उसमें हमने कैसे वैल्यूज़ को प्लेस वैल्यू टेबल में रिप्लेस किया था। हमारा पिछला क्वेश्चन है place the following numbers into a place value table. Question था हमारे पास two eighty three whole whole three divide ten. यहाँ पे सबसे पहले हमने इसका होल फॉर्म ख़त्म किया था। होल फॉर्म ख़त्म करने का तरीका क्या है कि जो हमारे पास नीचे टेन है वो टू एटी थ्री से मल्टीप्लाई होगा और उसमें थ्री प्लस होगा, तो हमारे पास नंबर बन जाता है two eighty three three divide ten. ये हमारे पास सिंपल फ्रैक्शन में आ गया। अब हमने यहाँ से फ्रैक्शन से इसको डेसिमल में कन्वर्ट करना है, तो इसकी डेसिमल फॉर्म बनी हमारे पास two eight three three point three.
देन अब हमने इसको करना है, इसका इन वैल्यूज़ को हमने प्लेस वैल्यू टेबल में रिप्लेस करके देखना है कि किस नंबर की कौन सी प्लेस वैल्यू बनती है। <clears throat> हमने किया कि हमारे पास जो टू है वो हंड्रेड के हंड्रेड के नीचे है तो यहाँ पे हमारे पास जो लेफ़्ट से, लेफ़्ट साइड पे हैं उनकी प्लेस वैल्यू पहले देखते हैं। लेफ़्ट साइड पे हमारे पास आ जाता है यूनिट्स, यानी कि वंस थ्री की प्लेस वैल्यू हमारे पास आ रही है थ्री वंस टेंस की, एट की प्लेस वैल्यू आ रही है टेंस, हंड्रेड की, टू की प्लेस वैल्यू आ रही है हंड्रेड। देन हम देखेंगे अपने राइट हैंड साइड पे। राइट हैंड साइड पे हमारे पास पॉइंट के बाद थ्री है तो थ्री की प्लेस वैल्यू हमारे पास बनेगी टेंथ्स। इसके बाद हम एक अपना और प्रीवियस क्वेश्चन देखेंगे और उसमें हम देखेंगे कि हमारे पास उसकी प्लेस वैल्यू क्या बनी है। क्वेश्चन हमारे पास five zero one point zero one six. अब हमने देखना है कि इसमें हमारी प्लेस वैल्यू क्या बनती है। तो हमने देखा कि यहाँ पे हमने टेबल बनाया और टेबल में हमने पॉइंट से राइट पॉइंट से राइट हमारे पास है ज़ीरो वन सिक्स तो ज़ीरो की प्लेस वैल्यू है टेंथ्स, वन की प्लेस वैल्यू है हंड्रेड एंड सिक्स की प्लेस वैल्यू है थाउजेंड एंड इसके बाद हम पॉइंट से राइट लेफ़्ट जाएँगे, लेफ़्ट में हमारे पास है वन वन की प्लेस वैल्यू हमने रिप्लेस की हुई है यूनिट यानी कि यूनिट यानी कि वंस एंड ज़ीरो की प्लेस वैल्यू है टेंस एंड फाइव की प्लेस वैल्यू है हंड्रेड। बेटा ये तो थे हमारे प्रीवियस क्वेश्चन। इसके बाद हम देखेंगे कि हम अपने आज के क्वेश्चन में कौन से नंबर, हम अपने आज के क्वेश्चन, हम अपना आज का काम देखेंगे किस नंबर की कौन सी प्लेस वैल्यू बनती है। तो क्वेश्चन हमारा सेम है, write as decimal number. Question हमारा है राइट एज डेसिमल्स नंबर। तो यहाँ पे हमारे पास है एटीन टेंथ्स। मीन हमने देखना है कि यहाँ पे उन्होंने बताया हुआ है टेंथ्स, इसका मतलब है कि एटीन के दरमियान पॉइंट आ रहा है, तो हमने लगाया वन पॉइंट एट। तो हमने देखा कि प्लेस टेबल में हमारे पास एट जो है ना वो टेंथ्स में आ रहा है और जो हमारे पास वन है उसकी प्लेस वैल्यू हमारे पास बन रही है यूनिट्स। यहाँ पे आपको एटीन टेंथ्स गिवन किया गया है और हमने इसको देखना है कि हम कैसे इन डेसिमल्स नंबर को आ, हम इस कैसे इन डेसिमल्स नंबर को फ्रैक्शन फॉर्म में लिखते हैं। ये हमें प्लेस वैल्यू टेबल के साथ गिवन है तो हमने इनकी प्लेस वैल्यू टेबल में इनको रिप्लेस करके देखा और उसके बाद इनको फ्रैक्शन फॉर्म में लिख के बता दिया कि हम इनकी फ्रैक्शन फॉर्म कैसे लिखते हैं। यानी कि हमारे पास एटीन टेंथ्स था तो उसकी उसका आंसर हमारे पास बनना वन पॉइंट एट।
उसके बाद हम देखते हैं कि हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है two tenths. Two tenths mean two से पहले हमने पॉइंट लगाना है, तो हमने लगाया ज़ीरो पॉइंट टू। बेटा आप ज़ीरो लगाएं या ना लगाएं, आप पॉइंट टू भी लिख दें तो भी आपका जवाब ठीक है, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे है टू टेंथ्स, ना कि ज़ीरो टू टेंथ्स, इस तरह से कुछ नहीं है, हमारे पास सिर्फ है टू टेंथ्स, तो हमने लगाया पॉइंट टू। तो यहाँ पे हमने रिप्लेस करके देखा कि यहाँ पे हमने टेबल में पॉइंट लगाया, तो टेबल में यहाँ पे हमारे पास टेबल के राइट पे हमारे पास टेंथ्स से स्टार्ट हो रहा है, तो टू की प्लेस वैल्यू टेंथ हो गई, टेंथ्स हो गई। इसके बाद हम एक और क्वेश्चन देखते हैं और देखते हैं कि उसकी प्लेस वैल्यू क्या बनती है। क्वेश्चन है हमारे पास ज़ीरो टेंथ्स नाइन हंड्रेड तो हमने देखा कि इसकी प्लेस वैल्यू है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन, यहाँ पे ज़ीरो टेंथ्स नाइन हंड्रेड तो हमने किया zero point zero nine, zero point zero nine. Point से पहले आप ज़ीरो लगाएं ना लगाएं तो भी ठीक है, तो हमारा यहाँ पे हो जाता है पॉइंट ज़ीरो नाइन। ये इसकी प्लेस वैल्यू है, ज़ीरो की प्लेस वैल्यू हमारे पास टेंथ्स है, जो कि ऊपर आपको क्वेश्चन में बताया गया है। नाइन की प्लेस वैल्यू हमारे पास हंड्रेड है। ये तो था आपका प्री, ये तो था आपका आज लेक्चर। इसके बाद आपने इनकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है और इनको अपने रजिस्टर पे उतारना है, तो आपके लिए आपका काम इजी हो जाएगा जितनी ज़्यादा आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे। अल्लाह हाफिज़।